तो अब तक हम लोगों ने देखा था कि एक टेररिस्ट के द्वारा बिल्डिंग में ब्लास्ट कर देने के बाद सैंग नाम के एक लड़की ने ली की जान बचाई थी, मगर उस हादसे में ली को ऐसी शक्तियां मिली जिससे वो किसी भी चीज को छूकर उसके पास्ट के बारे में बता सकता था। मगर पंद्रह सालों से एक आदमी ली के पीछे पड़ा था और अनफॉर्चुनेटली ली उस टेररिस्ट की बेटी से प्यार करने लगा था जिसने उस बिल्डिंग में ब्लास्ट किया था। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ली के पास ऐसी स्पेशल पावर्स कहां से आई, क्या उसकी क्रश के डैड ने सच में उसकी बिल्डिंग में ब्लास्ट किया था और पंद्रह साल से जो आदमी ली के पीछे पड़ा था वो कौन था। लेकिन इससे पहले अगर आपने इस वीडियो के पहले पार्ट को नहीं देखा तो पहले आप उसे देख ले, नहीं तो सेकंड पार्ट आपको समझ नहीं आएगा। लिंक मैंने कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सूटकेस वाली महिला की मौत पाँच साल पहले ही हो चुकी थी, इसीलिए जीसू सोच रही थी कि आखिर वो नर्स कौन थी जिसे ली ने अपने विजन में देखा था। इधर उस स्ट्रेंजर के द्वारा ली के ऊपर किए गए हमले के बाद वो हॉस्पिटल में एडमिट था। तभी उसे किसी के कदमों की आवाज सुनाई देती है। उसे लगता है कि सैंग आ गया है जिसने बचपन में उसकी जान बचाई थी। वो उसे सरप्राइज देने का सोचता है और तुरंत उठकर उसे पर्दे में लपेटकर हग कर लेता है, मगर वो उसका भाई नहीं बल्कि उसकी क्रश जेई थी, जिस वजह से ली का चेहरा शर्म के मारे लाल हो गया। जेई ने ली से कहा कि मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही थी, इसीलिए मैंने सोचा कि तुम्हारी psychometric पावर को सुधारने में मैं तुम्हारी हेल्प करूं। ये कहकर जेई ने अपना हाथ ली की तरफ बढ़ा दिया। जेई के जाते ही ली ने उस पर्दे को छुआ तो वो ली को शर्माते हुए देखता है। हॉस्पिटल से निकलकर जब जेई बस के लिए वेट कर रही थी तो एक कार आकर उसके आगे रुकती है। वो कार सैंग की थी। सैंग ने जेई को उसके घर ड्रॉप किया। घर जाने से पहले सैंग ली को उसके ऑफिस ले गया था। उसने जेई को वो बुक दी जिसमें उसने ली के psychometric पावर के सभी अपडेट्स के बारे में लिख रखा था। सैंग ने वो बुक जेई को इसलिए दी ताकि जेई ने ली की psychometric पावर को बढ़ाने में उसकी हेल्प करने की बात कही थी। अगले दिन जेई अपने डैड से मिलने जेल जाती है। उसके डैड अपनी बेटी को देखकर बहुत खुश हुए, पर जब जेई ने उनसे कहा कि वो असली गुनहगार का पता लगा कर रहेगी तो उसके डैड उससे गुस्सा हो गए। जेई के फादर को डर था कि उनकी बेटी को कुछ हो ना जाए, इसी चक्कर में उन्होंने जेई से झूठ बोला कि मैंने ही तेरह साल पहले उस बिल्डिंग में आग लगाई थी। लेकिन जेई जानती थी कि उसके डैड मुजरिम नहीं है। डेबोंग ली को पिक करके जेई के पुलिस स्टेशन उससे मिलने गया। जेई ली को लाइब्रेरी ले गई और उसे लॉ और क्रिमिनोलॉजी की कुछ बुक्स सौंप दी। उसने ली से कहा कि अपनी psychometric पावर को बढ़ाने के लिए तुम्हें इन बुक्स को पढ़नी चाहिए। अगले दिन जीसू ने ली का मुर्दा घर आकर उसके सूटकेस वाले केस में हेल्प करने को कहा।
जी और ली साथ में वहाँ गए। ली उस नर्स की डेड बॉडी को हाथ लगाने ही वाला था कि तभी जय उसे रोक लेती है। वो कहती है कि उस नर्स के पास्ट को क्लियरली देखने के लिए पहले ली को उस नर्स का बैकग्राउंड के बारे में कुछ जानकारी लेनी होगी। जीसू नर्स से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स लेने चली जाती है। लिफ्ट में उसे सैंग मिलता है। वो उसे बताती है कि ली और जय मुर्दा घर में अकेले हैं। इस तरफ़ वो काले कपड़े वाला आदमी फिर से ली के घर जाता है। उसने उन लोगों के घर में कैमरा इसलिए फिट किया था ताकि उनके घर का दरवाजे का कोड जान सके। घर के अंदर उसे सैंग के बचपन की फ़ोटो दिखाई देती है। फ़ोटो देखते ही वो धीमी आवाज़ में बड़बड़ाते हुए खुद से कहता है कि आखिरकार मैंने तुम्हें ढूंढ लिया। ली मुर्दा घर में उस नर्स के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ने के बाद उसे टच करता है। नर्स की डेड बॉडी को छूते ही उसे एक बूढ़ी औरत ज़मीन पर बेहोश पड़ी नज़र आती है। उस बूढ़ी औरत को तीन काले कपड़ों वाले आदमियों ने घेर रखा था। एक चौथा बंदा हाथ में हथौड़ा लिए उस औरत की तरफ़ आगे बढ़ता है और उस औरत पर हथौड़े से वार कर देता है। ली ने ये देखते ही तुरंत अपनी आँखें खोली। उसे याद आया कि जो आदमी हाथ में हथौड़ा लिए था, उसे उसने पहले भी कहीं देखा हुआ है। ली ने फिर उस केस से रिलेटेड डॉक्यूमेंट को पढ़ा, जिसके बाद उसे पता लगता है कि उसने जिसे अपने विजन में देखा था, उसे सैंग ने इंट्रोगेशन के लिए अपने पुलिस स्टेशन में बुलाया था। वो इस केस का विटनेस था, जिसका नाम था गैपयोंग। जीसू ने ली को बताया कि सैंग से मिलने से जस्ट पहले गैपयोंग का मर्डर हो चुका था। अचानक ली के सर में तेज दर्द होने लगता है और वो बेहोश हो जाता है। उसी वक्त सैंग वहाँ आ जाता है। इस तरफ़ जेल में जई के फादर को अपनी बेटी के लिए बहुत बुरा लग रहा था। उन्होंने खुदकुशी करने की कोशिश की। यहाँ ली होश में आ चुका था। उसने उस औरत का विजन देखने के लिए अपने दिमाग पर कुछ ज़्यादा ही ज़ोर डाल दिया था। इस वजह से वो बेहोश हो गया था। अब तक जितनी जानकारी उन लोगों को हासिल हुई थी, इस पर वो लोग अंदाज़ा लगाते हैं कि किसी ने गैपयोंग को नर्स का खून करने को कहा था, ताकि नकली नर्स उसकी जगह ले सके। इसके बाद जब ली और जे एक दूसरे से बात कर रहे थे, जेई को पुलिस स्टेशन से कॉल आता है कि उसके फादर को हॉस्पिटल ले जाया गया है। ये खबर सुनकर जेई को बेचैनी होने लगी। ली को समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे चुप कराए। तो उसने अपनी जैकेट उतारी और उसे जेई को लपेट दिया और फिर उसे हक कर लिया। फिर वो जेई को हॉस्पिटल ले गया। जेई के फादर की जान बच गई थी, पर वो उस वक्त कुछ बोलने की हालत में नहीं थे। जेई ने उनका हाथ पकड़ा और उन्हें दिलासा दिलाया कि वो असली मुजरिम को जल्द से जल्द ढूंढेगी। जेई को घर छोड़कर ली अपने घर लौट जाता है।
मगर जब वो अपने डोर के हैंडल को टच करता है तो उसे अपने विजन में अपने घर के अंदर कोई घुसता हुआ दिखाई देता है। ली बड़ी सावधानी से दरवाज़ा खोलता है और घर के सभी कमरे चेक करता है, पर अंदर कोई नहीं था। फिर ली और सैंग जाकर सिक्योरिटी गार्ड से सीसीटीवी फुटेज मांगते हैं। सीसीटीवी में चेक करने पर उन्हें पता लगता है कि उनके घर के सामने वाला कैमरा टूटा हुआ है। वो घर जाकर देखते हैं तो घर में से किसी भी चीज़ की चोरी नहीं हुई थी, बस घर से एक चीज़ गायब थी और वो थी सैंग के बचपन की फ़ोटो। उस फ़ोटो में सैंग के साथ उसकी माँ भी थी। सैंग ली को बताता है कि एक आदमी हमेशा से उसके पीछे पड़ा है, इस वजह से वो देश छोड़कर कहीं दूर जाना चाहता था। वो ये नहीं जानता था कि उस आदमी को आखिर उससे क्या चाहिए। सैंग बताता है कि उसे आज भी इस बात का डर है कि कहीं वो आदमी आकर उसे मार ना दे। फिर किसी पुराने से घर में हमें काले कपड़ों में एक आदमी नज़र आता है जो सैंग और उसकी माँ की फ़ोटो को देख रहा था। इधर जय जीसू को बताती है कि उसके फादर को पुलिस ने अपराधी समझकर जेल में बंद कर दिया था, मगर वो बेकसूर है। तेरह साल पहले जब उस बिल्डिंग में आग लगी थी तब पुलिस को उसके फादर के जैकेट पर से मरने वाले के खून के छींटे मिले थे, बस इसी वजह से उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। जई ने जूसू से कहा कि वो ली की मदद से उस केस के मुजरिम को ढूंढेंगे। वहीं घर पर ली सैंग को कोई गोली खाते हुए देखता है और उससे इसके बारे में पूछता है, जिस पर सैंग कहता है कि ये सर दर्द की गोली है। इसके बाद सैंग ऑफ़िस जाने का प्लान कैंसिल कर देता है और स्मोक अलार्म में लगे कैमरे में देखकर किसी से बातें करने लगता है। वो आदमी इस तरफ़ से सब कुछ देख रहा था। सैंग कहता है कि मैं जानता हूँ तुम क्या चाहते हो। वो आदमी कहता है कि हम दोनों में से एक को मरना होगा। फिर सैंग स्मोक डिटेक्टर में लगा कैमरा निकाल कर तोड़ देता है। यहाँ वो आदमी भी अपना फ़ोन जला देता है। ली जे को बताता है कि जिस आदमी ने उस पर हमला किया था वो उनके घर में घुस आया था। इतना ही नहीं, वो और सैंग एक दूसरे के जानी दुश्मन बने हुए हैं। सैंग ने उस पुराने घर को ढूंढ निकाला जहां उसे उस आदमी का जला हुआ फ़ोन मिलता है। वो फॉरेंसिक टीम से उस फ़ोन को चेक करने को कहता है। फॉरेंसिक टीम उस फ़ोन का डेटा निकालकर सैंग को भेजती है। सैंग देखता है कि उस आदमी ने उसकी कई सारी फ़ोटो खींची थी, उनमें से कुछ जई की भी फ़ोटो थी। सैंग के हाथ कांपने लगते हैं जब उसे इस बात का एहसास होता है कि उस आदमी का अगला टारगेट जई थी। वहीं जई के पुलिस स्टेशन का कैमरा काम नहीं कर रहा था। फिर हम देखते हैं कि जो आदमी सैंग का पीछा कर रहा था और जिसने ली पर हमला किया था वो जई के पुलिस स्टेशन में बैठा हुआ है। उस आदमी का नाम जॉन था, था। घर पर ली अपनी साइकोमेट्रिक की बुक्स पढ़ रहा था। वो जैसे ही बुक के पन्नों को टच करता है उसे विजन में दिखाई देता है कि सैंग अपनी मॉम से पेन का मतलब पूछ रहा था। उसे ये जानकर हैरानी होती है कि सैंग को दर्द का एहसास नहीं होता था।
इसीलिए पंद्रह साल पहले हादसे वाले दिन सैंग ली को लेकर बिल्डिंग से कूद गया था। ली बुक बंद करके तुरंत जेई के पुलिस स्टेशन पहुँच जाता है। वहाँ उसे वो आदमी दिखाई देता है जिसने उस पर अटैक किया था, मगर ली उसे पहचान नहीं पाता क्योंकि अटैक के दौरान उसने मास्क पहना हुआ था। इसके बाद जे और ली जेई के पुलिस स्टेशन के बाहर पार्क में बैठे होते हैं। ली जेई को सैंग और उसकी मॉम के विजन के बारे में बताता है। उसे अब भी यकीन नहीं हो रहा था कि सैंग को पेन का मतलब नहीं पता और वो पेन फील नहीं कर पाता। वो इस बात को लेकर भी हैरान था कि सैंग ने अब तक उस आदमी की बात उससे छिपा कर क्यों रखी थी, जो हमेशा उसका पीछा करता था। फिर जे के सुलेस खुल जाते हैं। ली उसे बांधने नीचे झुकता है, पर जे अपना पैर पीछे कर लेती है। ली उठकर अपना हाथ फैलाता है और कहता है कि इस दुनिया में एक स्नो ही है जिसे छूने के लिए उसे परमिशन नहीं लेनी पड़ती। तभी जेई ली का हाथ पकड़ लेती है। ली को विजन में नज़र आता है कि जेई हमेशा उसी के बारे में सोचती रहती है। ली जेई से कहता है कि अब तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें तुम्हारे पास्ट के साथ एक्सेप्ट करने को तैयार हूँ। ये कहकर ली जेई के सुलेस बाँध देता है और फिर दोनों वापस जेई के पुलिस स्टेशन चले जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि सैंग छिप कर उन दोनों को देख रहा था। वहीं जीसू अपनी बेस्ट फ्रेंड सुइन के साथ कैफ़े में बैठी होती है। वो उसे बताती है कि वो अपने हस्बैंड सैंग और ली से कैसे मिली। जीसू के फादर और ली के फादर बहुत अच्छे दोस्त थे। ली के फादर भी जीसू के फादर के ही तरह एक पुलिस ऑफिसर थे, लेकिन ली के माँ बाप के मौत के बाद जीसू की फैमिली उसे अडॉप्ट करने वाली थी, पर इससे पहले सैंग ने ली को अडॉप्ट कर लिया था। जब ली छोटा था तब सैंग और जीसू उसके साथ खेला करते थे। जीसू बताती है कि बचपन में अगर कोई ली को टच करता था तो उसे बहुत गुस्सा आता था। वो न किसी को टच करता न किसी को उसे टच करने देता। उस वक्त जीसू को ली की psychometric पावर के बारे में नहीं पता था। फिर जीसू ऑफ़िस जाकर तेरह साल पहले वाले केस की फ़ाइल पढ़ने लगती है। उसे पता लगता है कि उस हादसे में सैंग की मॉम को भी किसी ने छुरा घोंप कर मार दिया था। इधर सैंग किसी से पूछताछ कर रहा था। गैपयोंग ने मरने से पहले उसे आदमी को कॉल किया था। वो आदमी कहता है कि गैपयोंग की गाड़ी का टायर पंचर हो गया था और उसने किसी काले कपड़े वाले आदमी को देख लिया था। डर के मारे उसने मुझे कॉल किया और कहा कि मैं सोंगी नाम की औरत को उसके घर जाकर किसी सुरक्षित जगह ले जाऊँ, लेकिन जब मैं उस औरत के घर गया तब वो वहाँ नहीं थी। उसने ये भी कहा था कि मैं उस औरत को नहीं जानता था। सैंग कहता है कि मैं जानता हूँ कि वो औरत कौन है। वो वही औरत थी जिसकी लाश पाँच महीने पहले सूटकेस में मिली थी।
सूटकेस से मिली दूसरी औरत वो नर्स थी जिसे ली ने अपने विजन में देखा था। यहाँ जीसू का स्टाफ मेंबर जीसू को बताता है कि सैंग ने किसी से पूछताछ की थी। जीसू को ये सुनकर हैरानी होती है क्योंकि सैंग ने उसे इस बारे में कुछ नहीं बताया था। इसके बाद जी और ली अपनी पहली डेट पर एक आर्ट एंड क्राफ्ट शॉप पर जाते हैं। यहाँ ऑफिस में पढ़े कुछ डॉक्यूमेंट्स देखकर जीसू को यकीन हो जाता है कि सैंग ने उसकी जानकारी के बगैर किसी से पूछताछ की थी। सुइन जीसू को फॉरेंसिक लैब बुलाती है। फिर वो जीसू को एक औरत का स्केच और उसकी फोटो दिखाती है। वो फोटो सैंग की मॉम का था। सुइन कहती है कि सैंग की मॉम का फेस सूटकेस से मिली एक औरत के फेस से मैच करता है। इधर ली जी को उसके घर ड्रॉप करने आता है। वो जाते वक्त जी को क्रिसमस ट्री गिफ्ट करता है जो उसने उस आर्ट एंड क्राफ्ट शॉप पर बनाई थी। ली ने विजन में देख लिया था कि जे के फादर ने भी उसे बचपन में क्रिसमस ट्री गिफ्ट की थी। ये बात जे के दिल को इतना छू गई कि उसने ली को हग कर लिया। जे के आंखों से आंसू बहते देख ली ने प्यार से अपना हाथ उसके गाल पर रखा, लेकिन जब ली ने उसे छुआ तो उसे नजर आया कि जब जे के फादर को पुलिस पकड़ कर ले गई थी तब जे ने उसके फादर की गिफ्ट की हुई क्रिसमस ट्री को तोड़ दिया था। लेकिन इसके बाद जब ली को जे के फादर का फेस नजर आता है तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। ली को याद आता है कि ये तो वही आदमी है जिसने तेरह साल पहले उसकी बिल्डिंग में आग लगाई थी, वही आग जिसमें जलकर ली के माँ-बाप की मौत हो गई थी। फिर ली को वो समय याद आता है जब वो अपने पेरेंट्स के फ्यूनरल से वापस लौटा था। उसने न्यूज में देखा था कि पुलिस ने अपराधी को पकड़ लिया है। तभी उसे याद आता है कि ये तो वही आदमी है जिसने उसे लिफ्ट से बाहर निकालने में मदद की थी। नन्हे ली का सर दर्द से फटने लगता है। तब सैंग उसे शांत करवाता है। प्रेजेंट टाइम में जेई ली को समझाने की कोशिश करती है कि उसके फादर गुनहगार नहीं है, लेकिन ली जेई की एक नहीं सुनता। वो उससे कहता है कि इस दुनिया में हर किसी के दो चेहरे होते हैं, ऊपर से लोग चाहे खुद को जितना अच्छा दिखाए मगर अंदर से वो बहुत बुरे होते हैं। ये कहकर ली वहाँ से चला जाता है और एक ब्रिज पर जाकर चीख चीख कर रोने लगता है। इधर जीसू किसी औरत से मिलती है जो उसे बताती है कि सैंग सोंगी नाम की औरत से मिलने वाला है। जीसू कहती है कि ये कैसे मुमकिन है, सोंगी तो मर चुकी है, उसकी लाश हमने सूटकेस में बरामद की थी। फिर जीसू सैंग की मॉम की फोटो उस औरत को दिखाती है। वो औरत कहती है कि यही तो वो औरत है जिससे सैंग मिलने वाला है। ये सुनकर जीसू के होश उड़ जाते हैं। सैंग की मॉम का नाम यूनजू था, लेकिन वो अपना नाम सांगी बताती थी। अगली सुबह जेई का किसी भी काम में मन नहीं लग रहा था। वो बस ली के साथ हुए अनबन के बारे में सोच रही थी। यहाँ तक उसने अपनी स्कूटी से गिरकर अपने पैर को चोट लगा ली थी।
इधर ली अपने पेरेंट्स के कब्र के सामने खड़ा था। वो खुद को जे के बारे में सोचने से रोक नहीं पा रहा था। वो जानता था कि जो कुछ भी हुआ उसमें जे का कोई कसूर नहीं था, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करे तो क्या करे। उस रात ली अपनी पुरानी बिल्डिंग में जाता है, जहां तेरह साल पहले आग लगी थी। उस बिल्डिंग को फिर से रेनोवेट कर दिया गया था और वहां लोग रहने आ गए थे। ली बिल्डिंग के दीवारों को छूकर देखने की कोशिश करता है, पर उसे कोई विजन दिखाई नहीं देता। तभी बिल्डिंग के नीचे उसे जेई नजर आती है। जेई भी वहां अपने फादर के लिए सबूत इकट्ठा करने आई थी। उसे लंगड़ा कर चलता देख ली को बहुत बुरा लगता है। वो तब तक उसका पीछा करता है जब तक वो सही सलामत अपने घर नहीं पहुंच जाती। जीसू जेई को कॉल करके पूछती है कि क्या तुम्हें पता है सैंग कहाँ है? जेई जीसू को उसकी और ली की लड़ाई के बारे में बताती है। वो कहती है कि जब सैंग सब कुछ जानता था तो उसने मुझे और ली को क्यों नहीं मिलवाया। जेई को याद आता है कि उस दिन सुबह जब वो सैंग से मिली थी तब उसने कहा था कि मैं जानता हूँ तुम्हारे फादर निर्दोष हैं और मैं जल्द असली गुनहगार को ढूंढ निकालूंगा। जेई जूसू को बताती है कि सैंग इसी सिलसिले में सबूत की तलाश में कहीं जाने वाला था। जेई कॉल रखते ही ली के घर जाने के लिए निकल जाती है। बाहर उससे जॉन था टकराता है और जेई का फोन उसके हाथ से गिर जाता है। इधर जीसू ली को कॉल करके बताती है कि सैंग अपनी मॉम से मिलने वाला है। हमें लग रहा था कि सूटकेस से मिली एक बॉडी सैंग की मॉम की होगी, पर वो तो जिंदा है। शायद उन्होंने उस औरत को मारा होगा ताकि वो उसकी पहचान चुरा सके। जीसू ली को ये भी बताती है कि जेई के फादर वाकई में निर्दोष है। ली ये सुनते ही जेई के घर जाने लगता है। उसे जेई तो नहीं मिलती मगर उसका फोन मिलता है। फोन को टच करके ली को पता लगता है कि जेई को किसी ने किडनैप कर लिया। इस तरफ हम देखते हैं कि जेई एक बड़े से पानी के टब में बेहोश बंधी पड़ी है। होश आते ही उसे याद आता है कि उसके साथ क्या हुआ था। जब वो फोन लेने झुकी थी तब उस आदमी ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया, फिर उसे उठाकर अपने साथ ले आया। तभी जेई को एहसास होता है कि शायद ये वही आदमी है जिसने ली पर अटैक किया था। फिर हम देखते हैं कि जॉन था अपने हाथ में हथौड़ा लिए जेई की तरफ आगे बढ़ रहा है। पुलिस पूरे शहर में जेई की तलाशी कर रहे थे। वो उस रास्ते से गुजरने वाले हर गाड़ी की तलाशी लेते हैं, लेकिन जीसू पुलिस के साथ नहीं आई थी क्योंकि वो सैंग को रंगे हाथों अपनी मॉम से मिलते हुए पकड़ना चाहती थी। जॉन था पुलिस के आंखों के सामने वहां से गुजरता है। पुलिस उसकी गाड़ी चेक करके उसे जाने देती है। जॉन था जे को उस पानी के टब में बांधकर वहां से चला आया था। तभी एक पुलिस ऑफिसर के फोन पर सीसीटीवी फुटेज की पिक आती है, जिसे देख उसे पता लगता है कि उसी आदमी ने जेई को किडनैप किया था, लेकिन पुलिस का पीछा करने तक तो जॉन था वहां से फरार हो गया था। पुलिस को सड़क पर सिर्फ जॉनथा की कार मिलती है। दूसरी तरफ ली हर एक दीवार, हर एक दरवाजे को छूकर जेई का पता करने की कोशिश कर रहा था।
फिर अचानक एक वेयर हाउस के दरवाजे को छूते ही ली को जेई का विजन नजर आता है। बाथटब का पानी जेई के मुंह तक पहुंचने ही वाला था कि तभी ली वेयर हाउस का दरवाजा तोड़कर अंदर घुस जाता है और जेई को बचा लेता है। जेई को जब हॉस्पिटल में होश आता है तो ली उसके साथ हॉस्पिटल के बेड पर लेटा हुआ था। ली जेई से उसके साथ बदसलूकी करने के लिए माफी मांगता है। अगले दिन जीसू जेई से मिलने हॉस्पिटल आती है और उन दोनों को बताती है कि पुलिस को जोनाथा की कार मिली थी। कार पर लगे फिंगरप्रिंट्स के मदद से पुलिस उसे पकड़ने की कोशिश कर रही है। सारी कड़ियों को जोड़ने के बाद उन तीनों को इस बात का एहसास होता है कि ये सारी लड़ाई सैंग और जॉनथा के बीच की है। सैंग की हिस्ट्री के बारे में ना तो ली कुछ जानता था और ना ही उसकी वाइफ जीसू। वो लोग सोचते हैं कि अब इस गुत्थी को सुलझाने में उन्हें सिर्फ सैंग की मॉम यूनजू ही हेल्प कर सकती है। आखिरकार तेरह साल पहले जब सैंग उस बिल्डिंग में अपनी मॉम के साथ रहता था, तब वहाँ आग किसने लगाई थी? जीसू जेई से माफी मांगती है क्योंकि उसके डैड ने एक निर्दोष को यानी जेई के फादर को उस केस में अरेस्ट कर लिया था। इसके बाद जेई को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिलते ही तीनों यूनजू की तलाश में निकल जाते हैं। जीसू अपनी पोस्ट से रिजाइन कर देती है तो अब उसका साथ देने कोई टीम नहीं बल्कि सिर्फ जेई और ली ही थे। जीसू इतना जानती थी कि उस बिल्डिंग में आग लगने से पहले सैंग और उसकी मॉम लगातार अपने घर बदलते रहते थे। वो लोग उसके पिछले घरों की खोज करते करते किसी वेयर हाउस के बेसमेंट में जा पहुंचते हैं। दरवाजे को छूते ही ली को नजर आता है कि सैंग हाल ही में उस जगह आकर गया है। उस जगह पर उन्हें किसी की पैरों के निशान भी दिखाई देते हैं। इधर सुइन जीसू को कॉल करके बताती है कि कार से जिस आदमी के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं उस पर पहले से एक केस चल रहा है। उस आदमी ने एक औरत और बच्चे को किडनैप करके नौ सालों तक अपने बेसमेंट में कैद करके रखा था। ली जब बेसमेंट की अलमारी को हटाने लगता है तो उसे एक औरत नजर आती है जो उसके बच्चे को वहां से भाग जाने को कह रही थी और ये बच्चा सैंग होता है। जोनता ने सैंग और उसकी माँ यूंजू को नौ साल उस बेसमेंट में बंद करके रखा था। उस बेसमेंट में एक जेल भी बनी हुई थी। जीसू का ये सुनकर दिल दहल जाता है कि सैंग का बचपन इतना दुख भरा था। ली चीजों को छूकर और जानकारी लेने की कोशिश करता है, तभी उसे नजर आता है कि यूनजू जब छोटी थी तब जॉनथा ने उसे किडनैप कर लिया था। जॉनथा खुद भी उस समय टीनेजर था। धीरे धीरे यूनजू उस बेसमेंट में बड़ी हुई और एक दिन जॉनथा के बच्चे की मां बन गई। वो बच्चा था सैंग। फिर जीसू अपने पुलिस स्टेशन जाकर उस केस की फाइल पढ़ती है। वो केस पुलिस ने उसी वक्त बंद कर दिया था क्योंकि उन्हें कोई सुराग नहीं मिला था। जब वो मुजरिम के स्केच को देखती है तो उसे यकीन हो जाता है कि वो आदमी जॉनथा ही था। इधर ली देखता है कि यूनजी जॉनथा से कुछ किताबों की मांग कर रही थी ताकि उसका बेटा सैंग पढ़ सके। ली को ये भी पता लगता है कि सैंग बचपन से पेन फील नहीं कर पाता था। सैंग की माँ ये जानती थी, उन्हें डर था कि कहीं सैंग भी अपने बाप जॉनथा की तरह निर्दयी और पत्थर दिल ना बन जाए। जीसू बेसमेंट में आकर जेई को बताती है कि उसने जॉनथा के केस की फाइल पढ़ी। उसमें लिखा था कि जॉनथा को एक मानसिक बीमारी है जिसका नाम है एलेक्सिथीमिया। जिसे भी ये बीमारी होती है वो ना तो कोई इमोशन फील कर पाता है और ना ही अपनी फीलिंग को किसी को समझा पाता है। जब जॉनथा ने यूंजी को पहली बार देखा था तभी उसे उससे प्यार हो गया था, मगर इस बीमारी के चलते वो अपने प्यार को शब्दों में बयान नहीं कर पाया। यही कारण था कि उसने यूनजी को किडनैप करके अपने पास रख लिया। जीसू का सीनियर पुलिस ऑफिसर उसे बताता है कि पुलिस जानती थी कि जेई के फादर दोषी नहीं है, लेकिन पुलिस ने जानबूझकर उन्हें इस केस में फंसाया। दरअसल तेरह साल पहले जिस बिल्डिंग में आग लगी थी उस बिल्डिंग को वाईएसएस नाम की कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया था। बिल्डर ने पैसे बचाने के लिए बेहद घटिया क्वालिटी की चीजें इस्तेमाल किए थे, जिससे बिल्डिंग इतनी ज्यादा मजबूत नहीं बन पाई। जैसे ही बिल्डिंग के एक फ्लोर पर आग लगी, पूरी की पूरी बिल्डिंग जमीन में ढह गई। जिसके बाद कंस्ट्रक्शन कंपनी ने अपनी गलती को छुपाने के लिए पुलिस ऑफिसर बायुंगजू यानी जीसू के फादर से इस केस को इन्वेस्टिगेट करके मामले को दबाने के लिए कहा। इसी वजह से बायुंगजी ने जेई के फादर पर सारा इल्जाम लगा दिया और उन्हें फंसा दिया। जेई के फादर आग लगने के दौरान बिल्डिंग में ही मौजूद थे। बायुंगजू को इतनी जल्दी केस सॉल्व करने के लिए प्रमोशन भी दिया गया था। जब जीसू ने अपने फादर की ये सच्चाई जानी तो उससे उनसे नफरत सी होने लगी। फिर जीसू ने अपने डैड से जाकर इस बारे में पूछा। बायुंगजू ने कहा कि जब तुम छोटी थी तो तुम अक्सर बीमार रहा करती थी, मेरे पास तुम्हारे इलाज के लिए पैसे नहीं थे। जब मुझे उस केस को रफा दफा करने के लिए इतनी बड़ी रकम मिल रही थी तो मैं मना नहीं कर पाया। मैंने सिर्फ तुम्हारी खातिर उस कंस्ट्रक्शन कंपनी से रिश्वत ली थी। जीसू का ये जानकर दिल टूट जाता है कि उसकी वजह से एक बेगुनाह आदमी सलाखों के पीछे है। इसके बाद हम सड़क पर एक औरत को चोरी की दुकान के बाहर खड़ा देखते हैं। वो औरत सैंग की माँ इंजू थी। इधर केस की फाइल को पढ़ने के बाद जय और ले को पता लगता है कि जॉन था जब छोटा था तब वो एक पुराने अंडरग्राउंड रेलवे स्टेशन पर रहा करता था। वो रेलवे स्टेशन सालों से बंद पड़ा था। जय और ले को उस रेलवे स्टेशन पर एक बैग पड़ा मिलता है जिसमें लोहे की बेड़ियां थी। उसी के साथ उसमें सैंग और यूंजी की एक तस्वीर भी थी। तभी जय और ले ने किसी के कदमों की आवाज सुनी। वो लोग छिप गए। उन्हें देख वो शख्स तेजी से भागने लगा। उसके हाथ में एक छुरा भी था जो उसके हाथों से नीचे गिर गया। ली ने देखा कि वो कोई आदमी नहीं बल्कि यूंजू थी। भागते वक्त यूंजू जमीन पर गिरकर बेहोश हो गई। जय ने तुरंत उसे पकड़ लिया। दोस्तों, इस कहानी में आगे क्या होने वाला है ये जानने के लिए आप वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके इसके तीसरे पार्ट को जरूर से देख ले।